किसान पिछले कई दिनों से अपनी मांगो को लेकर आंदोलन पर बैठे हैं इसी वीच एक ऐसा वीडियो वारल हो रहा है जो सरकार की व्रवस्ताओं पर सवाल उठाता है बुलन शहर में एक सरकारी काटे पर किसान से खुले आम रिश्वत ली जा रही है वीडियो जहांगिराबाद अनाज मंडी का बताया जा रहा है जिसमें मक्के के सरकारी काटे पर किसान से रिश्वत ली जा रही है पीडित किसान सुक्पान ने डियम आफिस पहुँचकर एप्लिकेशन देकर आरोपी ठेकेडार पर कारवाई की गुहार लगाई है बताया जा रहा है कि पीडित किसान अपनी मक्का लेकर सरकारी कार्टे पर पहुचा ठेकेडार ने मक्का तोले के नाम पर यूवक से 1500 रुपे की मांग की इस दोरान पीडित किसान ने ठेकेडार को रिश्वत का पैसा तो दे दिया मगर किसान ने पैसे देते हुए ठेकेडार की वीडियो मोबाईल में रिकॉर्ड कर ली और इस तरह सरकारी कार्टे पर रिश्वत लेते ठेकेडार का वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो गया मक्का को मामिला जी साब हम पतिनिस्पत नीरी कंदरे 100 रुपे यहां जाटार को मक्का लेकर गए ते अपनी मक्का बेचने के लिए सरकारी कांटे पर पहुंचे तो वहां मक्के के नाम पर रिस्पत ली जा रही है तोले के लिए कि इन से कहा जाता कि मक्का ये गंदी है ये मक्का इसमें भूला का चला चल्ला वह लंगोंगों आपको पेसे देंगो चल्ला ՚ल्ला वह लंगों प्र पाइसे देने हुख जो इनों कि पैसे इतने मैं ल सव फ़ीक है और मेर करट भी दार लगो तो न कि पैसे भी दिए पर bonito क्योंकि पेसे घर सानी है पहघे लूबागा के लिकलि की बड़ा की पतर है देकर अपनी मक्का दुलवाई लेकिन पेसे देने के समय हमें वीडियो बना ले